नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अभी और आप देख रहे हैं Tech Unboxing. एंड गाइस आज हम अनबॉक्स करने वाले vivo का न्यूली लॉन्च Smartphone जो है vivo V25। Guys flipkart पे बहुत सारी एडवर्टाइजमेंट्स आपने देखी होगी, बहुत सारा हाइप क्रिएट किया था। वैसे गाइस इस Smartphone का जो बैक पैनल है ना, उसमें आपको कलर चेंजिंग फीचर देखने मिलता है। सो अगर आप आउटडोर सनलाइट्स में या फिर UV Light इसके ऊपर गिरती है ना, तो यहाँ पे कलर इसका चेंज हो जाता है। वैसे गाइस यहाँ पे हम देखेंगे सबसे पहले इसकी क्विक अनबॉक्सिंग। तो बॉक्स के अंदर सबसे पहले यहाँ पे वो एक्चुअल Smartphone, फिर गाइस नीचे की तरफ यहाँ पे पेपर वर्क, एक ट्रांसपेरेंट सिलिकॉन केस, 44 वॉट्स का fast charging power brick, type A to type C cable and finally एक SIM ejector tool. So guys यही सारी चीजें आपको बॉक्स के अंदर देखने मिलती है। एंड गाइज यहाँ पे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप फर्स्ट टाइम हो Tech Unboxing चैनल पे तो क्या कर रहे हो यार, जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि हमारे चैनल पे ढेर सारा ऐसा टेक रिलेटेड कंटेंट आते रहता है। एंड गाइज यहाँ पे अब बात करेंगे इसके बिल्ड क्वालिटी को लेके। तो गाइज यहाँ पे हमारे पास सर्फिंग ब्लू कलर में Smartphone है एंड इसकी जो फ्रेम है ना कंप्लीटली पॉलीकार्बोनेट के आपको देखने मिलते हैं, जहां पे उन्होंने ग्लॉसी फिनिशिंग प्रोवाइड किया है। वैसे गाइज फर्स्ट लुक में मुझे लगा ये मेटालिक फ्रेम है, बट गाइज यहाँ पे उन्होंने पॉलीकार्बोनेट मटेरियल यूज किया है। एंड ये जो ग्लास है ना आपको कलर चेंजिंग देखने मिलता है। सो जब भी इसके ऊपर UV Light यहाँ पे रिफ्लेक्ट हो जाती है ना, इसका कलर चेंज होता है। एंड गाइज इसे टेस्ट करने के लिए हम आउटडोर गए थे एंड गाइज यहाँ पे हमने लीव्स रखे थे एंड फिर गाइज यहाँ पे हम कवर इसके ऊपर इंसर्ट करते हैं एंड यहाँ पे हम लेके जाते हैं इसे डायरेक्ट सनलाइट में। एंड फिर गाइज यहाँ पे हम केस को रिमूव करते हैं एंड आप देख सकते हो यहाँ पे काफी बढ़िया इंप्रेशन आपको लीफ का इसके ऊपर देखने मिलता है। सो बेसिकली गाइज सनलाइट में ना जो बैक पैनल है ना वो कंप्लीटली डार्क कलर का आपको देखने मिलेगा। एंड गाइज और एक बार हमने इसे टेस्ट किया जहां पे हमने कुछ डिफरेंट लीव्स इसके अंदर रखे थे एंड यहाँ पे आप देख सकते हो पैटर्न जो है ना बहुत ही अमेजिंग निकल के आता है। वैसे गाइज अगर आपके पास एक यूवी टॉर्च है ना तो इंडोर्स में भी आप देख सकते हो यहाँ पे एक पैटर्न वाला पेपर है, स्टेंसिल टाइप का है, उसके ऊपर का पैटर्न भी काफी इजीली आप क्रिएट कर सकते हो इंडोर्स में। सो गाइज ये जो कलर चेंजिंग बैक वाला फीचर है ना, पर्सनली यहाँ पे मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आया। गाइज आपके लिए कितना ज्यादा हेल्पफुल है नीचे कमेंट करके जरूर बताइए। वैसे गाइस अगर मैं इसके पोर्ट्स की बात करूँ तो नीचे की तरफ आपको एक speaker grill, type C port, एक माइक, सिम टूल जिसमें आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर सकते हो। ऊपर की तरफ secondary noise cancellation mic, right hand side पे volume rocker, power on button and guys इसके अंदर आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी देखने मिलता है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर की हेल्प से इमीडिएटली आपका फोन अनलॉक हो जाता है। एंड गाइस अगर मैं बात करूँ इसके वेट की तो 187 ग्राम्स का फोन का वेट निकल के आता है एंड केस के साथ 206 ग्राम। सो गाइस बिल्ड क्वालिटी इस Smartphone की यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग निकल के आती है। बात करेंगे इसके डिस्प्ले को लेके, सो यहाँ पे उन्होंने 6.4 इंच का एमोलेड डिस्प्ले इसके अंदर प्रोवाइड किया है। फुल एचडी डिस्प्ले आपको देखने मिलता है 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। सो जब भी आप Smartphone को यूज कर रहे हो या फिर इसके अंदर गेमिंग कर रहे हो ना, बहुत ही स्मूथ एक्सपीरियंस आपको फील होगा। एंड यस यहाँ पे उन्होंने ड्रॉप नॉच डिस्प्ले प्रोवाइड किया है। गाइस यहाँ पे मैं एक पंच होल डिस्प्ले एक्सपेक्ट कर रहा था, बट खैर कोई बात नहीं, ड्रॉप नॉच डिस्प्ले है। बेजल्स गाइस इस Smartphone के काफ़ी यूनिफॉर्म आपको देखने मिलते हैं। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो बहुत ही बढ़िया निकल के आता है। एंड गाइस यहाँ पे डिस्प्ले की जो एक्यूरेसी है ना बहुत ही अच्छी निकल के आती है। स्पेशली गाइस इसका जो कॉन्ट्रास्ट रेशियो है या फिर जो वाइडर कलर गैमेट है ना, काफी बढ़िया पिक्चर आपको पोर्ट्रे करेंगे। एंड गाइस अगर मैं ब्राइटनेस की बात करूँ तो इंडोर्स एंड आउटडोर्स बहुत ही बढ़िया तरीके से इसका ब्राइटनेस आपको विजिबल हो जाएगा। हालांकि गाइस कितने निट्स की ब्राइटनेस है ना वो स्पेसिफिकली कहाँ पे भी मेंशन नहीं है। एंड एक चीज़ याद रखना, मतलब डायरेक्ट सनलाइट में इतनी बढ़िया विजिबिलिटी इसकी निकल के नहीं आती है। वैसे गाइज यहाँ पे हमने वाइड वाइन सर्टिफिकेशन चेक किया तो यहाँ पे आपको वाइड वाइन एल वन देखने मिलता है। सो आप ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स पे ना हाई रेजोल्यूशन कंटेंट बहुत ही बढ़िया तरीके से वॉच कर सकते हो। एंड गाइज बढ़ते डायरेक्टली प्रोसेसर की तरफ, तो यहाँ पे आपको Dimensity का 900 प्रोसेसर उन्होंने प्रोवाइड किया है। स्टोरेज की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे एट जी बी का L P D D R four X RAM, one twenty eight G B का U F S two point two storage. So यहाँ पे जो रीड स्पीड है वो निकल के आते हैं रफली वन जी बी पी एस की एंड राइट स्पीड रफली नाइन ट्वेंटी एम बी पी एस की। एंड गाइस यहाँ पे उन्होंने वर्चुअल रैम का भी कॉन्सेप्ट प्रोवाइड किया है। सो यहाँ पे आपको एडिशनल एट जी बी का रैम इसके अंदर देखने मिलता है। सो गाइस Dimensity 900 प्रोसेसर है, गेमिंग के लिए बहुत ही बढ़िया है। तो यहाँ पे हमने कॉल ऑफ ड्यूटी गेम इसके अंदर खेला। Call of duty game guys buttery smooth इसके अंदर वर्क कर रहा था। एज सच हमें कोई भी लैग महसूस नहीं हुआ। अप टू सिक्सटी एफ पी एस में आप इसके अंदर गेमिंग कर सकते हो। एंड यहाँ पे आपको एक स्पेशल गेम मोड का ऑप्शन भी देखने मिलता है, जिसकी हेल्प से आप प्रोसेसर को यहाँ पे परफॉर्मेंस मोड में भी सेट कर सकते हो। एंड नीचे की तरफ आपको ढेर सारे कस्टमाइजेशंस भी देखने मिलते हैं। And guys call of duty game के साथ यहाँ पे थोड़ा बहुत हैंड गेम हमने ट्राई किया जो है Apex Legend. And Apex Legend भी यहाँ पे बहुत ही अमेजिंगली वर्क कर रहा था। हालांकि गाइस एपेक्स लेजेंड जो गेम है मैंने इतना ज़्यादा नहीं खेला है, बट एज सच कोई भी लैग मुझे इस गेम में महसूस नहीं हुआ। सो गाइस ओवरऑल गेमिंग के लिए बहुत ही अमेजिंग Smartphone है। एंड गाइस बढ़ते डायरेक्टली बेंचमार्क्स की तरफ, तो यहाँ पे एन टू में four lakh seventy two thousand five hundred fifty five के स्कोर्स हमें देखने मिल रहे थे। उसी के साथ गीक बेंच 5 जहाँ पे 710 के सिंगल कोर स्कोर्स, 2121 के multi core scores and finally यहाँ पे हमने सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट भी इसमें परफॉर्म की, जहाँ पे हमें 85% की मैक्स परफॉर्मेंस देखने मिल रही थी। एंड यहाँ पे एवरेज स्कोर था रफली 1,90,000 का। सो गाइस Dimensity 900 प्रोसेसर है तो बेंचमार्क स्कोर्स यहाँ पे बहुत ही बढ़िया निकल के आते हैं। एंड बात करेंगे कैमरा को लेके, सो यहाँ पे रेयर में उन्होंने 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा प्रोवाइड किया है विथ ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन। उसी के साथ 8 मेगापिक्सल का ultra wide camera and 2 megapixel का मैक्रो कैमरा एंड फ्रंट में आपको देखने मिलता है 50 मेगापिक्सल का कैमरा। सो गाइस यहाँ पे अगर मैं वीडियो रिकॉर्डिंग कैपेबिलिटी की बात कर रहा हूँ ना, तो यहाँ पे फ्रंट एंड रेयर कैमरा दोनों की हेल्प से आप 4K at 30 FPS and 1080p at 60 FPS में वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। सो गाइस फ्रंट कैमरा में भी 4K video recording आपको देखने मिलती है। एंड गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो पर्टिकुलर वीडियो है ना, ये हमने 4K at 30 FPS outdoor में शूट किया है। तो गाइज नीचे कमेंट करके जरूर बताइए कि यहाँ पे आपको इसकी स्टेबिलिटी कैसे लगी। एंड प्लस गाइज इसकी हेल्प से हमने कुछ सैंपल इमेजेस कैप्चर किए, आउटडोर्स में भी कैप्चर किए, इंडोर्स में भी कैप्चर किए। एंड यहाँ पे जो मेन कैमरा ना, उसकी हेल्प से काफी हाई डायनामिक रेंज के इमेजेस आपको देखने मिलेंगे। प्लस गाइस यहाँ पे हमने कुछ अल्ट्रा वाइड एंगल से भी इमेजेस इसके अंदर कैप्चर किए एंड यहाँ पे भी काफी अच्छी डायनामिक रेंज आपको देखने मिलेंगी। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ पोर्ट्रेट इमेजेस एंड कुछ selfie images. So guys overall camera वाला पार्ट है ना, यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग निकल के आता है। वैसे गाइस बात करेंगे ऑपरेटिंग सिस्टम को लेके, सो यहाँ पे उन्होंने फन टच ओएस इसके अंदर प्रोवाइड किया है, जो यहाँ पे बेस्ड है एंड्रॉइड 12 पे। एंड आप देख सकते हो ओएस यहाँ पे बहुत ही ज्यादा स्मूथ एंड रिफाइंड फील होता है। हालांकि गाइज यहाँ पे उन्होंने ढेर सारे प्री इंस्टॉल एप्लीकेशंस भी प्रोवाइड किए एंड ये जो ब्लोटवेयर एप्लीकेशन है ना, उन्हें आप अनइंस्टॉल भी कर सकते हो। एंड गाइज यहाँ पे कितने साल का सॉफ्टवेयर अपडेट मिलने वाला है उसकी इंफॉर्मेशन एज ऑफ नाउ मेरे पास अवेलेबल नहीं है। एंड गाइज अभी हम बात करेंगे स्पीकर को लेके। सो यहाँ पे उन्होंने डाउन फायरिंग सिंगल स्पीकर इसके अंदर प्रोवाइड किया है। सो गाइज ये जो चीज है ना, ये बड़ी डिसअपॉइंटिंग लगी। मतलब इस पर्टिकुलर प्राइस ब्रैकेट में उन्होंने डुअल फायरिंग स्पीकर्स इसके अंदर प्रोवाइड करने चाहिए थे मेरे हिसाब से। बट फिर भी गाइज यहाँ पे हम सैंपल वीडियो इसके अंदर प्ले करते हैं।
Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to dance. Car quand je te vois, mon cœur bat. Love is intense. Je serai là, toujours pour toi. Love is intense. Car quand je te vois, mon cœur bat.
So guys यहाँ पे जो सिंगल फायरिंग स्पीकर है ना, उसका साउंड आउटपुट यहाँ पे बहुत ही अमेजिंग निकल के आता है। बट फिर भी गाइज अगर डुअल फायरिंग स्पीकर दिया होता ना तो और भी ज़्यादा बेटर हो सकता था। खैर कोई बात नहीं, बात करेंगे कनेक्टिविटी को लेके। सो यहाँ पे उन्होंने डुअल बैंड वाईफाई सपोर्ट इसके अंदर प्रोवाइड किया है। एंड गाइज यस, सबसे इंपॉर्टेंट बात, मतलब ये एक 5G smartphone है, तो यहाँ पे आपको डुअल सिम 5G सपोर्ट भी इसके अंदर देखने मिलता है। उसी के साथ यहाँ पे आपको ब्लूटूथ वर्जन 5.2 भी देखने मिलता है। एंड यहाँ पे आप देख सकते हो रिक्वायर्ड जितने भी सारे सेंसर्स है वो इस smartphone में उन्होंने प्रोवाइड किया है। एंड यहाँ पे आपको जायरोस्कोप सेंसर का भी सपोर्ट देखने मिलता है। सो, वैसे तो गाइज हर एक एस्पेक्ट के बारे में यहाँ पे हमने डिस्कस किया है, सिर्फ एक चीज को छोड़ के जो है बैटरी। गाइज यहाँ पे उन्होंने 4500 mAh की बैटरी इसके अंदर प्रोवाइड किया है। एंड यहाँ पे आपको 44 वॉट्स का फास्ट चार्जिंग कैपेबिलिटी भी देखने मिलता है। सो गाइज प्रैक्टिकली है ना, 30 मिनट्स के चार्ज में 60% smartphone यहाँ पे आपका चार्ज होगा। एंड गाइज 4500 mAh की बैटरी है, तो टिपिकल यूज के सिनारो पे ना एक दिन तक इसकी बैटरी लाइफ आपको फॉर श्योर चलेगी। सो गाइज ये जो smartphone है ना vivo का V25 color changing back के साथ, मुझे पर्सनली बहुत ही बढ़िया लगा। वैसे गाइज ये जो वीडियो है ना लॉन्च से पहले मैं शूट कर रहा हूँ, तो करंटली इसकी प्राइसिंग हमारे पास अवेलेबल नहीं है, बट जब तक ये वीडियो लाइव जाएगा तभी आपको टाइटल में या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन में इसकी प्राइसिंग मिल जाएगी। तो ज़रूर नीचे कमेंट करके बताइए कि इसकी प्राइसिंग आपको कैसे लगी। वैसे गाइज vivo का smartphone है तो मेरे हिसाब से प्राइसिंग बहुत ही कॉम्पिटिटिव होने वाली है। एंड यहाँ पे लॉन्च ऑफर के तौर पे आपको कुछ एडिशनल बैंक डिस्काउंट्स भी देखने मिलेंगे। सो गाइज लिंक नीचे है, जरूर चेक कीजिए। एंड गाइज बस यही था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कीजिए और ऐसी ही टेक रिलेटेड अनबॉक्सिंग के लिए प्लीज सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। और दोस्तों और एक इंपॉर्टेंट बात, प्लीज मेरा फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम पेज भी लाइक कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।